दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से बहुत बड़ी खबर लेकर आ गया हूं जो कि paytm की तरफ से निकलकर सामने आया है। अगर आप paytm का Postpaid Loan सर्विस लिए हुए हैं या इस्तेमाल कर रहे हैं या आगे लेना चाहते हैं तो बहुत बड़ी खबर है कि paytm जो है Postpaid सर्विस को बंद करने का फैसला किया है। इसके साथ ही paytm ऐप पर पर्सनल लोन भी मिलता है और इससे जुड़ा हुआ भी बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। इस वीडियो में सारे को डिटेल के साथ समझेंगे कि क्यों paytm Postpaid सर्विस बंद करने का फैसला लिया गया और लोन में क्या कुछ होने वाला है। ध्यान से आप इस वीडियो को देखिएगा। देखिए, paytm Postpaid अकाउंट अगर आपका अभी भी जिंदा होगा तो आप खुशकिस्मत है कि अभी भी आप paytm Postpaid इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन मेरा paytm Postpaid अकाउंट बंद कर दिया गया, जो कि एक वीडियो बनाकर मैंने आपको सूचना दिया था और उस समय बहुत लोगों ने कमेंट करके बताया कि मेरा भी paytm Postpaid अकाउंट बंद हो गया। जिनका आदित्य बिरला वाला था उनका लगभग का बंद हुआ, मुझे मालूम है ऐसा, क्योंकि लोगों ने कमेंट किया। अब यहां पर paytm Postpaid सर्विस जो है फिर से हम लोग सोच रहे थे कि चालू होगा, क्योंकि जब बंद किया गया तब एनओसी भी भेजा गया ईमेल पर, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। और जब वापस से paytm ऐप में Postpaid वाले सेक्शन में जाकर हम लोग अप्लाई करने जाते हैं तो वहां पर लिखता है कि करेंटली अभी नहीं दिया जाएगा, जब मिलेगा तब आपको नोटिफाई करा दिया जाएगा मेरे ओर से। लेकिन इस बीच एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ गई कि paytm Postpaid का सर्विस ही बंद होने वाला है। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, यहां पर न्यूज में भी ये खबर खूब चल रही है, जहां पर मनी कंट्रोल की रिपोर्ट के अनुसार जो बातचीत हुआ है इन इनके साथ, वो यहां पर पूरा डिटेल में बताया गया है और ये न्यूज में भी आप देख पाएंगे। दोस्तों, आसान भाषा में आगे समझेंगे, लेकिन इससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि मनी कंट्रोल की तरफ से क्या कुछ रिपोर्ट में कहा गया है और जान लेते हैं कि आखिर paytm क्या चाहती है और क्यों ऐसा कर रही है। आप देखेंगे यहां पर लिखा हुआ है कि paytm ने अपने लोन देने की रणनीति में बदलाव किया है। इस रणनीति के तहत कंपनी आने वाले दिनों में अपने Postpaid Loan बिजनेस को पूरी तरह बंद कर देगी। इसके अलावा इसने लेंडर्स के लिए पर्सनल लोन की कलेक्शन सर्विस भी बंद कर दी है। यानी जो लेंडर्स के लिए वो पर्सनल लोन कलेक्ट कर रही थी, कलेक्शन कर रही थी लोगों से, वो भी यहां पर सर्विस बंद कर दी है। साथ ही इन्होंने लिखा आगे कि कंपनी के प्रवक्ता ने मनी कंट्रोल कंट्रोल से इस खबर की पुष्टि की है। कंपनी अब सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन वाले क्रेडिट मॉडल पर ध्यान देने की योजना बना रही है। यानी वो सिर्फ लोन देने से मतलब रखेगी, वो एनबीएफसी और बैंक के साथ पार्टनरशिप करके लोन देने से मतलब रखेगी, लेकिन कलेक्शन वाला सर्विस से वो मतलब नहीं रखेगी। क्यों, आगे देखते हैं। यहां पर लिखा हुआ है कि फिलहाल कंपनी कई बैंक और एनबीएफसी के साथ मिलकर साझेदारी से उनके लिए लोन बांटती और कलेक्ट दोनों करती है। इसके बदले में कंपनी को उनमें कमीशन डिस्ट्रीब्यूशन पर और बोनस कलेक्शन पर मिलता है। यानी जब आपको लोन दिया जाता है तो paytm को क्या मिलता है, कमीशन मिलता है और जब आपसे लोन लिया जाता है, आपसे कलेक्ट किया जाता है, तब उनको बोनस मिलता है, यानी दोनों तरफ से खूब कमाई। उसके बाद आगे देखेंगे तो हालांकि प्रत्येक लेंडर्स के लिए उनकी शर्तें अलग अलग होती है, यानी कहा गया है कि जो भी लेंडर्स है, एनबीएफसी पार्टनर है, जो भी लेंडर इनका पार्टनर है, उनका शर्तें अलग अलग हो सकती है, यह डिपेंड करता है लेंडर्स के ऊपर। आगे लिखा हुआ है कि paytm इनमें इनमें से कई पार्टनर को दोनों सेवाएं या सिर्फ एक सेवाएं देती है, यानी इसमें से कई ऐसे पार्टनर हैं जिसको ये दोनों सेवा यानी डिस्ट्रीब्यूशन वाला भी और कलेक्शन वाला भी सेवा देती है, और कुछ ऐसे पार्टनर है जिसमें हो सकता है सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन वाला सेवा दे रही होगी। आगे लिखा हुआ है लोन बिजनेस में क्रेडिट का असेसमेंट और रिस्क मैनेजमेंट दोनों को लेंडर से संभालती हैं, यानी जो रिस्क मैनेजमेंट होता है, जैसे आप लोन ले लिए और रिस्क होता है ना कि कहीं आप भाग गए नहीं चुका है, तो ये पूरा जो है संभालता कौन है, लेंडर्स इनका संभालता है। जो आप जब भी लोन अप्लाई करते कर रहे होंगे तो आप देखेंगे कि किसके तरफ से आपको लोन दिया जा रहा, क्या कोई बैंक है इसमें या फिर कोई एनबीएफसी कंपनी है, जैसे आदित्य बिरला हो गया या फिर कई अलग हो जाती हैं, कई सारे ऐसे कंपनी से पार्टनरशिप करके रखती है, तो देखते हैं आप कि किससे आपको मिला है, तो वो पूरा रिस्क मैनेजमेंट वही संभालती है। वही paytm का कलेक्शन से होने वाली कमाई इस बात पर निर्भर करती है कि ग्राहक कितना चुकाते हैं, मतलब आप 2000 दे रहे हैं तो उसी अनुसार से उनको कमाई होगा, 20,000 दे रहे हैं तो उसी अनुसार से उनको कमाई होगा, यानी आप जितना चुकाओगे उस अनुसार से paytm का कमाई होगा। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप लोन अमाउंट कितना चुका रहे हो और कितना आपको लोन मिला हुआ है। आगे लिखा हुआ है कि अब paytm अपने कलेक्शन सर्विस को बंद करने को सोच रही है, साथ ही इसने एसेस्ट क्वालिटी को नियंत्रण में रखने के लिए बैंकों और एनबीएफसी के साथ सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन पार्टनर बनाने की योजना बनाई है। आगे लिखा हुआ है कि कंपनी ने कहा कि छोटे साइज वाले पर्सनल लोन सेगमेंट में इंडस्ट्री की एसेस्ट क्वालिटी खराब हो रही है। इसका मतलब है कि हमें पर्सनल लोन और Postpaid Loan के मौजूदा बुक पर कलेक्शन बोनस नहीं मिलेगा। हमने इन प्रोडक्ट्स को क्रेडिट साइकिल समाप्त होने तक रोकने का फैसला किया है। उन्होंने कहा कि हमें निकट भविष्य में कलेक्शन या Postpaid Loan के साथ पर्सनल लोन बिजनेस करने की उम्मीद नहीं है और न ही हमें मौजूदा Postpaid Loan या ऐसे पर्सनल लोन पर किसी कलेक्शन बोनस मिलने की उम्मीद है। paytm के लेंडर बिजनेस में नाटकीय रूप से गिरावट इसकी सहयोगी फॉर्म paytm पेमेंट बैंक पर आरबीआई की कार्रवाई के बाद आया है। हालांकि लेंडिंग बिजनेस में सुस्ती के संकेत वित्त वर्ष 2024 की दूसरी तिमाही से ही देखने को मिला। यानी कि आपको मालूम होगा कि paytm पर आरबीआई ने बैन लगाया, उसके बाद से paytm किस तरह से घाटे में जा रही है और लगातार जो है इनकी भारी गिरावट देखने को मिला है, जिसमें यह भी देखा गया कि जो इनका लेंडर बिजनेस है, जो वो पार्टनरशिप करके सर्विसेज दे रही है, चाहे Postpaid की हो या पर्सनल लोन की हो, उसमें भी भारी गिरावट देखने को मिला। छोटा सा और बचा हुआ है, देख लेते हैं। लिखा हुआ है कि आरबीआई आरबीआई की ओर से चिंता जताए जाने के बाद paytm ने पिछले साल दिसंबर में ऐलान किया था कि उन उसने छोटे साइज के Postpaid Loan, जो कि पचास हजार रुपए से कम लोन बिजनेस को धीमे करने का फैसला किया है। हालांकि अब करीब पांच महीने बाद कंपनी ने इस सेगमेंट से पूरी तरह बाहर निकलने के ऐलान किए हैं। अब समझिए बिल्कुल आसान भाषा में, रिपोर्ट मैंने आपको पढ़कर बता दिया, आप सुने होंगे और देखे भी होंगे। देखिए क्या हुआ कि paytm जो है छोटे-छोटे लोन दे रही थी, जो कि पचास हजार रुपए से कम वाला भी आपको अप्रूवल मिल रहा था, जो कि एनबीएफसी या बैंक के साथ जो लेंडर था उनका पार्टनरशिप में, उनके साथ पार्टनरशिप करके आपको दे रही थी। paytm Postpaid वाला में भी दे रही थी, लेकिन देखा गया कि इनका जो बिजनेस है उसमें कमी आ रही है और गिरावट देखने को मिला। मतलब जो भी छोटे-छोटे लोन दिए जा रहे हैं, छोटे-छोटे लोन के लिए ज़्यादा एलिजिबल, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना जरूरी नहीं है। तो उसमें देखा गया जो कलेक्शन होती हैं कि इनको जो है लगातार देखने को मिला कि भाई भारी गिरावट आ रही है और इनका नाम भी खराब हो रहा है, कहीं ना कहीं कलेक्शन को लेकर इनका नाम भी खराब हो रहा था। इसके लेकर जो है paytm ने फैसला किया कि हम वो छोटे वाले, अ, जो लोन सर्विस है उसे बंद कर देंगे, मतलब उसमें मेरा कोई योगदान नहीं रहेगा। जहां तक देखा जाए तो paytm Postpaid पर तो पूरी तरह से कह दिया गया कि paytm Postpaid अब बंद कर दिया जाएगा, मतलब इसमें अब आपको paytm Postpaid सर्विस नहीं मिलेगा, ये पूरी तरह से फैसला ले लिया गया है। जो खबर था वो आप तक पहुंचा दिया हूं। बस इतना जान लीजिए कि paytm जो है आपको लोन देती है, जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, paytm तो लोन देती नहीं है बल्कि वो लेंडर के साथ पार्टनरशिप करके रखती है, तो वहां से आपको लोन मिलता है, तो उसमें उनको कमीशन मिलता है। तो इस वीडियो में आपको डिटेल के साथ मैंने बता दिया, अच्छे से समझा भी दिया, आपको समझ में आ गया होगा। देखिए नाम खराब होने से और जो बिजनेस में गिरावट आ रही है इसको देखते हुए paytm ने कहा कि छोटे-छोटे लोन सर्विस को मैं चालू नहीं रखूंगा, paytm Postpaid को बंद करने का फैसला लिया। उसके बाद लोन में जो पचास हजार रुपए से कम था इसको, इसको लेकर भी बहुत बड़ा फैसला लिया गया। और बड़ी चीज ये है कि वो जो है कलेक्शन वाला सर्विस हटाने की सोच रही है और हटा रही है, ताकि, अ, वो लोगों से कलेक्शन वाले रिस्क ना ले, क्योंकि उसमें होता क्या है कि नाम खराब हो जाता है। जैसे आप किसी से पैसे ले लिए और उसके बदले में मैं आपसे मांगने जाऊंगा तो आप कहोगे कि भाई मतलब मेरे को ही बोलोगे तो मेरा भी नाम खराब होगा, ठीक है। तो इसलिए वो जो है कलेक्शन वाली सर्विस से अब हट रही है, सिर्फ और सिर्फ पार्टनरशिप करके वो आपको डिस्ट्रीब्यूशन वाला में सहयोग करेगी। जब आप अप्लाई करोगे तो वो लेंडर के साथ जो है, अ, आप फॉर्म भेजेगी वो आपका, और उसके बाद वहां से पैसा आएगा, उसमें वो साथ रहेगी और उसमें से जो कमीशन अर्न होगा वो अर्न करेगी। लेकिन जो कलेक्शन से उनको मिलता था बोनस, जो इनकम होता था वो नहीं होगा, क्योंकि कलेक्शन वाला सर्विस अब paytm हटा रही है, बंद कर रही है। तो कुल मिलाकर मैंने आपको जानकारी दे दिया। अभी भी पर्सनल लोन मिल रहा है, देख लीजिएगा, लेकिन paytm Postpaid नहीं मिल रहा, मैंने अप्लाई करके देख लिया है। इस वीडियो फिलहाल इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर करिए और वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए क्या आपका भी paytm Postpaid अकाउंट बंद हुआ है, जरूर कमेंट करके बताइएगा। धन्यवाद।